देखिए, जो उत्तर प्रदेश की जनगणना है 2011, वही जो है हमारा मेन फोकस रहेगा। तो पहले हम जान लेंगे कि 2011 का सेंसस जो कराया गया था उसमें उत्तर प्रदेश की स्थिति क्या थी। तो अगर उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या की बात किया जाए तो उस समय पूरे पूरे देश में पहला स्थान था। पूरे देश में अगर उत्तर प्रदेश की जनसंख्या के टर्म में बात किया जाए तो पहला स्थान था और यह टोटल जनसंख्या थी उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस। कभी-कभी क्या क्या होता है, एग्जाम में यह आंकड़ा पूछ लिया जाता है, तो ये ध्यान रखिएगा कि 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख बारह हजार तीन सौ इकतालीस। इसमें पुरुष जनसंख्या बावन दशमलव दो नौ प्रतिशत थी, जो कि दस करोड़ चौवालीस लाख अस्सी हजार पाँच सौ दस के बराबर थी। महिला जनसंख्या सैंतालीस दशमलव सात एक प्रतिशत या नौ करोड़ तिरपन लाख इकतीस हजार आठ सौ इकतीस के बराबर थी। जन घनत्व की बात कर लें, पॉपुलेशन डेंसिटी, और पॉपुलेशन डेंसिटी होती क्या है, एक स्क्वायर किलोमीटर एरिया में रहने वाले लोगों की संख्या, यह जो है वो पॉपुलेशन डेंसिटी होती है। तो जन घनत्व, जन घनत्व जो है वो 829 था, मतलब कि उत्तर प्रदेश में 829 लोग एक स्क्वायर किलोमीटर एरिया में रहते हैं। अब देश में जन घनत्व के हिसाब से उत्तर प्रदेश का नौवां स्थान था, नाइन्थ नंबर। लिंगानुपात की अगर बात करें, सेक्स रेशियो, तो सेक्स रेशियो 912 और पूरे भारत में 26वां स्थान था। तो पूरे देश के हिसाब से अगर बात किया जाए तो उत्तर प्रदेश 26वें स्थान में था, किसमें, सेक्स रेशियो में। और इस तरीके से अगर बात किया जाए तो sex ratio, sex ratio Uttar Pradesh का 912, ठीक है। और 912 का मतलब ये कि प्रति 1000 पुरुषों पे महिलाओं की संख्या 912 है, ये याद रखिएगा। शिशु जनसंख्या की बात कर लेते हैं तो शिशु जनसंख्या पूरी पॉपुलेशन की, मतलब कि जो उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन है उस पूरी पॉपुलेशन की 15.41 प्रतिशत, जो कि तीन करोड़ सात लाख इक्यानवे हजार तीन सौ इकतीस के बराबर है। शिशु लिंगानुपात की बात कर लिया जाए, मतलब कि चाइल्ड सेक्स रेशियो, तो चाइल्ड सेक्स रेशियो 902, जो कि 26वां स्थान पूरे भारत में। 10 की वृद्धि की बात करें, ठीक, 10 की वृद्धि दर मतलब कि डिकेडल ग्रोथ, तो डिकेडल ग्रोथ 2001 से 2011 की अगर बात किया जाए तो ये था 20.2 प्रतिशत, जो कि देश में 14वां स्थान था। तो कभी-कभी क्या होता है कि वह प्रतिशत भी पूछ लिया जाता है और उस प्रतिशत के हिसाब से पूरे भारत में या देश के हिसाब से उत्तर प्रदेश का कौन सा रैंक है ये भी पूछा जाता है। तो आप जो है रैंक भी याद रखिएगा और परसेंटेज भी।
भले ये जो आंकड़े हैं कि कितने आ, आ, कितनी इसकी जो वैल्यू है वो नहीं याद रखिए, एटलीस्ट आप परसेंटेज तो ज़रूर याद रखिए कि कितने प्रतिशत उनकी सहभागिता है। अब चलते हैं अगले फैक्ट की तरफ। अगर लिटरेसी रेट की बात किया जाए कि उत्तर प्रदेश में लिटरेसी रेट क्या है, साक्षरता दर कितनी है, तो उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर है 67.7% और देश में स्थान है उत्तर प्रदेश का 29वां स्थान। इसमें पुरुष साक्षरता दर 77.3% और देश के हिसाब से यह 29वां स्थान है पुरुष साक्षरता दर, दर में, या ये कहें मेल लिटरेसी रेट। अगर फीमेल लिटरेसी रेट की बात की जाए, महिला साक्षरता दर, तो ये है संतावन दशमलव दो प्रतिशत, जो कि देश में इकतीसवां स्थान। प्रदेश की कुल जनसंख्या में एससी का प्रतिशत, एसटी मतलब कि शेड्यूल कास्ट का प्रतिशत, तो अनुसूचित जाति का प्रतिशत उत्तर प्रदेश में बीस दशमलव सात प्रतिशत है। प्रदेश की कुल जनसंख्या में एसटी शेड्यूल्ड ट्राइब अनुसूचित अनुसूचित जनजाति की प्रतिशत जीरो दशमलव छः प्रतिशत है। नगरीय जनसंख्या का प्रतिशत उत्तर प्रदेश का बाईस दशमलव तीन प्रतिशत है, मतलब कि अर्बन पॉपुलेशन उत्तर प्रदेश में बाईस दशमलव तीन प्रतिशत है। और ग्रामीण जनसंख्या की प्रतिशत की अगर बात करें, रूरल पॉपुलेशन की बात किया जाए तो सतहत्तर दशमलव सात प्रतिशत है। अब चलते हैं अगले फैक्ट्स की तरफ। सर्वाधिक जनसंख्या वाला अगर जिला आपसे पूछा जाए तो सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला 2011 के सेंसस के अनुसार इलाहाबाद, क्योंकि आज का जो Prayagraj है 2011 के सेंसस में इलाहाबाद के नाम से ही जाना जाता था, क्योंकि इसके बाद 2011 के बाद जो है इलाहाबाद का नाम चेंज करके Prayagraj किया गया। ठीक है, तो जनसंख्या कितनी, उनसठ लाख चौवन हजार तीन सौ इक्यानवे। न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला महोबा, जहां पे जो पॉपुलेशन है वो आठ लाख पचहत्तर हजार नौ सौ अंठावन। सर्वाधिक जनघनत्व वाला जिला, पॉपुलेशन डेंसिटी के हिसाब से अगर बात की जाए तो सर्वाधिक जनघनत्व वाला जो जिला है वो है गाजियाबाद, जहां की पॉपुलेशन डेंसिटी 3971 है। कुल जनसंख्या में उत्तर प्रदेश का विश्व में स्थान वो है पांचवा स्थान। अगर उत्तर प्रदेश को उत्तर प्रदेश को एक देश के हिसाब से अगर कंसीडर करें हम लोग तो पूरे विश्व में उत्तर प्रदेश जो है पॉपुलेशन के क्रम में पांचवें स्थान आएगा। न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला ललितपुर है, जहां पे पॉपुलेशन डेंसिटी मात्र दो सौ बयालीस, दो सौ बयालीस व्यक्ति पर स्क्वायर किलोमीटर रहते हैं। अब अगला फैक्ट, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला, सबसे अधिक जो सेक्स रेशियो है उस जिले का नाम पूछा जा रहा है, तो ये है जौनपुर। ये जरूर याद रखिए और साथ में ये भी याद रखिए कि यहाँ का सेक्स रेशियो क्या है। तो जौनपुर का सेक्स रेशियो है 1024, मतलब कि यहाँ पे, यहाँ पे 1024 महिलाएं हैं, कितने एक हज़ार पुरुषों पे। तो ये चीज़ याद रखिएगा। न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला है गौतम बुद्ध नगर, जहां पे सेक्स रेशियो मात्र आठ सौ इक्यावन है। ये भी डेटा आपको याद रखना है, ठीक है। सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला गौतम बुद्ध नगर है, जहां की लिटरेसी रेट 80.12% है। न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला श्रावस्ती है, जहां पे मात्र 46.7% ही लिटरेसी रेट है, ठीक है। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता दर वाला जिला गौतम बुद्ध नगर, जहां पे पुरुषों की लिटरेसी रेट 88.06% है। और न्यूनतम पुरुष साक्षरता दर वाला जिला श्रावस्ती है, जहां पे जहां पे लिटरेसी रेट पुरुषों की 57.16%, ठीक। सर्वाधिक महिला साक्षरता दर वाला जिला, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसको जो है वो इंपॉर्टेंट में रखिए, कानपुर नगर है, जहां पे महिलाओं की महिलाओं की लिटरेसी रेट सबसे ज़्यादा है उत्तर प्रदेश में, तो ये है पचहत्तर दशमलव जीरो पाँच प्रतिशत। अब चलते हैं अगले फैक्ट की तरफ। अब इसी क्रम में याद रखिए न्यूनतम महिला साक्षरता दर वाला जिला, देखिए न्यूनतम पुरुष साक्षरता दर वाला भी जिला श्रावस्ती है और न्यूनतम महिला साक्षरता दर वाला जिला भी श्रावस्ती है, जहां पे जहां पे वीमेन लिटरेसी रेट मात्र 34.78% है। सर्वाधिक अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला, अगर आपसे पूछा जाए कि शेड्यूल कास्ट की सबसे कम परसेंटेज वाला सॉरी सर्वाधिक सबसे ज़्यादा परसेंटेज वाला जिला कौन सा है, तो वो है कौशाम्बी। मतलब कि कौशाम्बी में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन जो है वो एससी मतलब कि शेड्यूल कास्ट की है, तो यहाँ पे परसेंटेज है चौंतीस दशमलव सात दो प्रतिशत। न्यूनतम अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला, मतलब कि lowest lowest SC population percentage wise कौन सा जिला है, बागपत है, जहां पे मात्र ग्यारह दशमलव चार चार प्रतिशत एससी की पॉपुलेशन है। फिर मैक्सिमम सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला, अब यहाँ पे एसटी की बात की जा रही है, शेड्यूल्ड ट्राइब की बात की जा रही है, तो शेड्यूल्ड ट्राइब के परसेंटेज के पॉइंट पॉइंट ऑफ व्यू से सर्वाधिक सर्वाधिक पॉपुलेशन है सोनभद्र में, ठीक है, जहां पे बीस दशमलव छह सात प्रतिशत एसटी की पॉपुलेशन है। न्यूनतम अनुसूचित अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला ये है बागपत, तो बागपत को जो है वो दोनों पॉइंट से याद रखिए, यहाँ पे एससी की भी पॉपुलेशन और एसटी की भी पॉपुलेशन क्या है, मिनिमम है, ठीक है। तो न्यूनतम अनुसूचित जनजाति एसटी एसटी परसेंटेज वाला जो जिला है वो है बागपत, मात्र 0.001 प्रतिशत है। सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला है, तो सबसे ज़्यादा अर्बनाइज्ड जो जिला है उत्तर प्रदेश का वो है गाजियाबाद, यहाँ पे अर्बनाइजेशन लेवल है 67.55%।
न्यूनतम नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला यह है श्रावस्ती। यहाँ पे यहाँ पर मतलब कि श्रावस्ती वह जिला है जहाँ पे अर्बन पॉपुलेशन लोएस्ट है उत्तर प्रदेश में, और ये आंकड़ा है क्या 3.46%, मात्र 3.46% अर्बन पॉपुलेशन है। सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला, ठीक है, जहां पे सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो है चाइल्ड सेक्स रेशियो है, ये है बलरामपुर, जहां पे 950 बटे एक हजार, ठीक है, ये है चाइल्ड सेक्स रेशियो बलरामपुर का। न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाला जिला है बागपत 841। ध्यान दीजिएगा ये बात किसके रेफरेंस से हो रही है, 2011 के जनगणना के रेफरेंस से ये बातें चल रही हैं। सर्वाधिक दस की वृद्धि दर वाला जिला, ठीक है, मतलब कि वह जिले का नाम बताना है जहां पे डिकेडल ग्रोथ दस की वृद्धि जो है वो सबसे ज्यादा रही है, तो यह जिला है गौतम बुद्ध नगर, जहां पे डिकेडल ग्रोथ है 49.1%। न्यूनतम 10 की वृद्धि दर वाला जिला, मतलब कि 10 सालों में सबसे ज्यादा अगर पॉपुलेशन ग्रोथ देखने को मिली तो वह है कानपुर नगर, जहां पे मात्र 9.9% ही डिकेडल ग्रोथ रही, 10 की वृद्धि।